नमस्कार, मैं रणधीर आप सबका Parivartan Mathematics के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। तो आज मैं आपके लिए percentage के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन लेके आया हूं। लगभग पंद्रह क्वेश्चन है, आपको सीख के अच्छा लगेगा और एकदम एक एक करके हम सारा क्वेश्चन आपको करा देंगे। ये percentage का भी पार्ट वन पार्ट टू करके ऐसे ऐसे करके। तो आज हम जो ले आए हैं ये पार्ट वन है और काफ़ी मज़ा आएगा, आप देखिए इसको। तो सबसे पहले हम और पार्ट वन में हम लोग बेसिक क्वेश्चन ही करेंगे और जीरो से हीरो की तरफ जाने की कोशिश करेंगे। तो सब ये मत सोचिएगा कि ये क्वेश्चन अगला क्वेश्चन, आप देखिएगा धीरे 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 हमारा लेवल कैसे बढ़ते जाएगा और हम कोशिश करेंगे आपको हर लेवल का क्वेश्चन कराएं। जैसे कि यही क्वेश्चन देखिए, अगर इस क्वेश्चन को देखा जाए तो आप एक बार देखिए इसको और सोचिए कि क्या आप कैसे बनाते हैं इसको। जैसे अगर लिखा रहे, ये सब तो क्वेश्चन आए दिन सब एग्जाम में आता ही रहता है और अधिकतर लोग बना भी देते हैं, लेकिन आपको अगर बनाने को बोले कि ये क्वेश्चन कैसे बनेगा तो देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, राहुल की सैलरी छः सौ तीस रुपये से बढ़ के सात सौ रुपये हो गई। इसका मतलब देखिए, अगर आप ध्यान दीजिएगा हुआ क्या है, तो आप कहेंगे कि राहुल की जो सैलरी थी वो छः सौ तीस थी। राहुल की सैलरी कितनी थी, छः सौ तीस थी, और बढ़ के हो कितनी गई, सात सौ। तो छः सौ तीस से अगर वो बढ़ के सात सौ रुपये हो गई तो कह रहा है क्या, आप देखिएगा पढ़ के क्वेश्चन करा तो राहुल के सैलरी में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। अच्छा, कोई चीज़ 630 से 700 रुपया हो जाएगा तो कितना यहाँ पे वृद्धि का प्रतिशत, इसका मतलब कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो आप बताइए, वृद्धि का मतलब अधिक का percentage मांग रहा है, तो वृद्धि का percentage, अच्छा वृद्धि का percentage निकालने का क्या तरीका है, तो हम बोलेंगे एकदम आसान तरीका है। वृद्धि का percentage निकालना होता है ना, तो दोनों का अंतर ऊपर रखते हैं। अगर इन दोनों में वृद्धि का percentage चाहिए तो अंतर ऊपर रखते हैं, तो 630 और 700 का अंतर कितना है, तो कहेंगे 70, तो अंतर ऊपर रखते हैं। और अगर वृद्धि बोलता है ना तो जो दोनों में कम होता है वो नीचे रखते हैं। ये एक तरह का ट्रिक लगा लीजिए आप, ऐसे तो बेस नीचे रखते हैं, लेकिन आप ऐसे मत याद कीजिए, ऐसे याद कीजिए कि वृद्धि का percentage मांगेगा ना तो अंतर ऊपर रखेंगे। क्या ऊपर रखेंगे, अंतर ऊपर रखेंगे। तो 630 और 700 का अंतर कितना होगा, 70, तो अंतर ऊपर। और वृद्धि का percentage बोलेगा ना तो नीचे में ना जो दोनों में ना कम वाला होगा वो नीचे रखेंगे, वृद्धि बोलेगा तो कम वाला नीचे, तो दोनों में क्या कम है, छः सौ तीस, तो 630 नीचे रखेंगे और गुना में हो जाएगा 100। 630 नीचे रखेंगे और गुना में हो जाएगा 100। तो अगर काटे तो 0 से 0 गया, सात नवा तिरसठ और आ गया सौ बटा नौ। सौ बटा नौ को अगर हम पूर्णांक में लिखे तो ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट। तो वृद्धि का percentage यहाँ कितना आ गया, ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ, ये आ गया आंसर। तो आप देख लीजिए इसको कैसे बना है। तो आपको इसमें क्या सीखने को मिला पता है, अगर याद रखिए वृद्धि का percentage ये बहुत यूज होगा, 80% क्वेश्चनों में यूज होता है एग्जाम में, जो बेसिक लेवल के क्वेश्चन आते हैं उसमें, कि वृद्धि का percentage मांगेगा ना तो अंतर ऊपर रखेंगे, और वृद्धि बोलता है तो कम वाला नीचे, वृद्धि बोलेगा देखिए अंतर ऊपर और वृद्धि बोलेगा तो कम वाला नीचे और गुना में 100। तो दोनों में जो कम है ना 630 और 700 में क्या कम है, 630 तो नीचे और गुना 100। तो इस चीज़ को आप देखिए। हम लोग अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। तो देखिए सेकेंड नंबर, अच्छा देखिए इसी क्वेश्चन में देखिए क्या बोल रहे हैं।
अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन का, क्वेश्चन में बोला क्या है, कह रहा है एक टीवी सेट की कीमत पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी हुई है। अच्छा देखिए, टीवी सेट की कीमत में पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी हुई तो कीमत बढ़ के दस सौ हज़ार पाँच सौ हो गया। अच्छा, अगर कोई चीज़ में पाँच सौ बढ़ा है, ध्यान दीजिएगा, कोई चीज़ का कीमत है हमको नहीं मालूम, कितनी कीमत है हमको नहीं मालूम, मान लेते हैं कुछ कीमत होगी, लेकिन इसमें कितने की बढ़ोतरी हुई है, तो कहेंगे इसमें पाँच सौ की बढ़ोतरी हुई है। और अगर पाँच सौ की बढ़ोतरी हुई ना तो वो हो कितना गया, तो कहेंगे वो हो गया है दस हज़ार पाँच सौ, दस हज़ार पाँच सौ रुपया। तो अब बात यहाँ समझिएगा कि अगर किसी चीज़ टीवी का सेट पहले कितने का था नहीं मालूम, लेकिन उसमें 500 की बढ़ोतरी हुई तो हो गया दस हज़ार पाँच सौ। इसका मतलब पहले का कीमत अगर हम आपसे पूछ ले तो आप बोलेंगे पक्का सर वो दस हज़ार था, पहले का कीमत कितना था, दस हज़ार रुपया होगा, तभी ना दस हज़ार रुपया में अगर पाँच सौ बढ़ेगा तो दस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको समझ में आई ये दस हज़ार कैसे आया कि दस अगर कोई चीज़ में पाँच सौ बढ़ के दस हज़ार पाँच सौ हो गया है तो पहले दस हज़ार था। तो अगर यहाँ पे बोल रहा है, यहाँ भी आप ध्यान दीजिएगा क्या मांगा है, देखे हैं कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, बढ़ोतरी मतलब वृद्धि की प्रतिशत। अच्छा, अगर आपसे कोई बोले कि वृद्धि का percentage बताइए, तो अभी अभी तो बताए थे हम कि वृद्धि का प्रतिशत बोलेगा ना तो अंतर ऊपर, तो दोनों का अंतर तो पाँच सौ है, अंतर ऊपर, ठीक है, और वृद्धि बोलता है तो कम वाला नीचे, वृद्धि का percentage बोले तो कम, तो देखिए ये दोनों का अंतर तो पाँच सौ है और दोनों में जो कम है वो नीचे रखेंगे। दस हज़ार और दस हज़ार पाँच सौ में कौन कम है, दस हज़ार, तो दस हज़ार आप नीचे रख लीजिएगा और गुना में क्या ले लेंगे सौ, ठीक है, तो ये हो जाएगा, अगर काटा जाए तो जीरो जीरो खत्म, अगर और ये जीरो जीरो भी खत्म, तो आएगा क्या, तो कहेंगे पाँच परसेंट आएगा। ध्यान दीजिएगा क्या आएगा कट के पाँच परसेंट, यहाँ काटेंगे तो इक्वल टू में क्या आ जाएगा पाँच परसेंट। तो इस क्वेश्चन को भी आप देख लीजिए, पाँच परसेंट की बढ़ोतरी हुई है। तो नेक्स्ट देखते हैं, आपको ये दो दूसरा नंबर भी क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब देखिए ये क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन धीरे धीरे कोशिश कीजिए आपको समझ में आने लगे और आएगा समझ में। अगर आप कोशिश कीजिएगा तो ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन समझ में ना आए। जैसे कि यही क्वेश्चन देखिए, एकदम कितना सुंदर क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। लिखा है चीनी के मूल्य में दस परसेंट की कमी हुई है। ध्यान दीजिएगा, चीनी के मूल्य में दस परसेंट की कमी हुई है। अच्छा, दस परसेंट की कमी होने का मतलब क्या होता है? अगर आपसे कोई कहे कि दस परसेंट की कमी, ध्यान दीजिएगा, अगर कोई कहे आपसे कि दस परसेंट की कमी हुई है, इसका मतलब अगर हम दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू लिखेंगे तो एक बटा दस आएगा, एक बटा दस आएगा। कैसे? तो परसेंट हटाएंगे तो नीचे नहीं सौ आ जाएगा, जीरो जीरो कट के एक बटा दस आ जाएगा। तो दस परसेंट को हम एक बटा दस लिख सकते हैं। कैसे लिख लिए? तो कहेंगे सर परसेंट हटाएंगे ना तो नीचे सौ आएगा और एक जीरो एक जीरो कट के एक बटा दस आएगा, ठीक है। तो एक बटा दस, और कमी बोलने का मतलब है ना कि दस पे एक कम हो जाना, दस पे एक कम हो जाना, इसका मतलब ये है कि पहले चीनी का दाम, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब क्या है कि पहले चीनी का दाम अगर दस रुपया होगा ना, दस होगा, तो अब दस पे एक कम हो गया, इसका मतलब अब कितना होगा, नौ ही होगा। ध्यान दे रहे हैं, यहाँ देखिए 10% कमी का मतलब क्या होता है कि 10 पे एक कम रह हो जाना, 10 पे एक कम हो जाना। तो 10 पे अगर एक कम हो गया तो 10 पे कम एक कम होने का मतलब 10 से वो 9 हो गया होगा। तो अगर कोई चीज़ 10 से 9 हो गया, अगर कोई चीज़ 10 से 9 हो गया, पहले 10 था अब 9 हो गया, तो यहाँ कितने प्रतिशत, देखिए तो बोला होगा वृद्धि कर सकता है, क्या लिखा है, कितने प्रतिशत की वृद्धि कर सकता है ताकि उसके व्यय में कोई परिवर्तन ना हो। देखिए कह रहा है चीनी के मूल्य में 10% की कमी हो गई, इसका मतलब वो 10% का कमी का मतलब पहले 10 का मिलता था तो अब 9 का मिलेगा। तो कह रहा है खपत में कितने प्रतिशत की वृद्धि की जाए, मतलब वो कितना ज़्यादा खाए तो करनी चाहिए ताकि उसके व्यय में कोई परिवर्तन ना हो। तो ध्यान दीजिए, अगर कोई बोले आपसे, यहाँ देखिए, यहाँ पे एक लाइन देखिए, वृद्धि करना पड़ेगा, कितने प्रतिशत की वृद्धि करना सकता है, तो वृद्धि का percentage यहाँ भी मांग रहा है। अगर वृद्धि का percentage मांग रहा है तो कहने का मतलब क्या है फार्मूला, तो हम बोलेंगे वृद्धि का percentage का फार्मूला होता है अंतर ऊपर, तो अंतर तो दोनों का एक आ गया, 10 और 9 का अंतर एक आ गया, और अंतर ऊपर और वृद्धि बोले ना तो दोनों में जो कम है उसको नीचे रखते हैं 9 और गुना में 100। ध्यान दे पा रहे हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा सौ बटा नौ, सौ बटा नौ परसेंट। ध्यान दे पा रहे हैं वृद्धि। अच्छा ध्यान दीजिए इसमें, अच्छा क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। अगर कोई कहे कि चीनी के मूल्य में 10% की कमी हो गई है, तो चीनी तो सस्ता हो गया है, लेकिन कह रहा है ना अभी भी वो उतना ही खर्च करना चाहता है, तो खाना ज़्यादा कह रहा है तो कितना प्रतिशत ज़्यादा खाए, मतलब कितना वृद्धि कर दे खपत में, मतलब कहने का मतलब कोई चीज़ का दाम कम हो गया है, पर वो आदमी चाहता है ना पहले जितना खर्च करते थे ना अभी भी उतना ही खर्च करे, पैसा होगा, समझ रहे हैं, उसके बाद पैसा होगा उतना ही खर्च करना चाहता है, तो कितना, तो जिसका मतलब ज़्यादा खाना पड़ेगा उसको, तो वही कह रहा है कितना अधिक खाए। देखिए कह रहा है कितने व्यक्ति खपत में कितने प्रतिशत वृद्धि कर दे, तो कितना परसेंट खपत में वृद्धि करेगा, तो वृद्धि का percentage में अंतर ऊपर रखते हैं, वृद्धि बोले तो कम वाला दोनों में कम जो रहेगा नीचे और गुना में 100, यही तो फॉर्मूला होता है इसका। तो इस चीज़ को आप समझेंगे। जैसे कि अगला देखिए, अगर धीरे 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 चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी। जैसे कि ये देखिए, यदि ए की आय बी की आय से 24% कम हो, अच्छा 24% कम बोल रहा है तो 24% को अगर हम लिखना चाहें, ध्यान दीजिएगा 24% कम बोला है, 24% कम हो तो 24% को लिखना चाहें तो 24/100 हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। और ऊपर अगर हम अगर ऊपर नीचे काटे तो चार से आठ से नहीं कर, देखिए यहाँ लिख दे रहे हैं कि 24 बटा ये कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा, ठीक है। और 4 से काटे तो चार छक चौबीस और 4 से ये 25, इसका मतलब ये है कि कितना आया, छः बटा पच्चीस आया। इसका मतलब 25 था पहले और अब 6 कम हो गया। कमी का मतलब ना ऊपर वाला कमी को शो करता है। ये सब percentage का ज्ञान आपको होना चाहिए बेसिक, तभी तो आप ये सब चीज़ें समझ पाएंगे, बेसिक क्लियर होना चाहिए आपका। तो 24% कम होने का मतलब है कि वो 25 से प-, अगर पहले 25 होगा तो अब 6 कम हो गया होगा, 25 पे 6 कम। इसका मतलब ये है, इसका मतलब क्या है कि अगर चीनी पहले अगर चीनी पहले 25 का था तो अब 6 कम हो जाएगा, तो 6 अगर कम हो जाएगा तो कितना का बचेगा, 19 का, तो 19 का बचेगा। समझ में आ रहा है, 25 पे 6 कम, इसका मतलब पहले 25 था तो अब 6 कम कीजिए तो 19 नहीं हो जाएगा, तो 25 से 19 हो गया। तो यहाँ भी अगर आप पढ़ेंगे तो क्या बोला, कितने प्रतिशत अधिक करना होगा, तो ए की आय करा बी की आय कितने प्रतिशत अधिक करना होगा। तो देखिए यहाँ पे समझ में आ रहा है, यदि ए की आय बी की आय से 25% कम हो तो कितना प्रति, तो करा बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत अधिक होगा। तो देखिए यहाँ पे ये जरूरी नहीं है कि आप मेंशन करें ए कौन है बी के कौन है, ठीक है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आप बस यहाँ लिखिए कि क्या मांगा है, तो अधिक का percentage, अधिक का percentage मांगा है। तो अधिक का percentage का क्या फॉर्मूला होता है, तो बोले अंतर ऊपर, तो अंतर तो छः है, तो छः ऊपर, अंतर ऊपर। आप वृद्धि अधिक बोलता है तो दोनों में जो कम होता है उसको नीचे और गुना में सौ, तो आंसर जो आएगा वो कितना आ जाएगा, छः सौ बटा उन्नीस। देखिएगा ये भी क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, ये कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में ही पूछा गया है या लिखा भी हुआ है ये, तो इसमें ये SSC सीपीओ में आया था तेरह मार्च दो हज़ार उन्नीस शिफ्ट दूसरा में। तो इस चीज़ को आप समझेंगे कि ये इसका आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। तो इसको बनाइए तो आप देख पा रहे होंगे। अच्छा इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रहा होगा। अच्छा यहाँ पे आपको सोचेंगे ए कौन है बी कौन है, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है एग्जाम में कि कौन ए है कौन बी है। आपको एग्जाम में टाइम सेव करना है ना, आप आगे बढ़ते जाएंगे, आप ट्रिक्स लगाएंगे। देखिए जैसे कि अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि एक, एक कि, क्या लिखा है, एक कीमत में सोलह दशमलव छः छः परसेंट की वृद्धि होगी। देखिएगा कह रहा है क्या, कीमत में थोड़ा सा यहाँ क्वेश्चन अब बदल रहा है, छः सोलह दशमलव छः छः परसेंट की क्या हो गई है, वृद्धि हो गई है, छः से दशमलव की वृद्धि हो गई, ठीक है। सोलह दशमलव छः छः को लिखने आता है ये कितना, अच्छा अगर कोई बोले ये कितना है तो आप बोल पाएंगे ये सोलह पूर्णांक दो बटा तीन होता है। सोलह पूर्णांक दो बटा तीन का मतलब कितना होता है, पचास बटा तीन, और पचास से सौ दो बार में कट जाएगा, तीन दूनी छः, इसका मतलब एक बटा छः आएगा इसको तोड़ेंगे तो, इसका मतलब छः पे एक कम, सोलह पॉइंट छः छः का मतलब होता है पचास बटा तीन परसेंट, समझ रहे हैं। इसका मतलब कितना होगा, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन को पचास बटा तीन ही कहेंगे ना, और अगर उसको तोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटा छः। इसका मतलब ये है कि कोई चीज़ पहले छः था ना, तो उस पर अब देखिए एक और बात, वृद्धि बोला यहाँ माइनस नहीं दीजिएगा, वृद्धि बोलने का मतलब है ये ना कि अब ऊपर वाला ना ये प्लस शो करेगा, ऊपर वाला क्या शो करेगा, प्लस का साइन, ऊपर वाला क्या शो करेगा, प्लस का साइन। क्यों? क्योंकि यहाँ वृद्धि हो रहा है, अगर कमी होता तो ऊपर वाला कमी को शो करता है और वृद्धि हो रहा है तो ऊपर वाला वृद्धि को शो करेगा। तो छः पे एक बढ़ने का मतलब है कि पहले छः था ना, तो अब एक बढ़ गया तो कितना हो गया होगा, सात, ठीक है, छः से सात हो गया। अच्छा अब बस इतना देखिए कि पुरानी कीमत प्राप्त करने के लिए इसे कितना प्रतिशत कितना कम किया जाना चाहिए, और percentage में बोला इसे कितना प्रतिशत कम करना चाहिए, परसेंट में ही होता है ये चीज़, कितना परसेंट कम होना चाहिए। तो देखिएगा अगर हम इसको निकालें कितना कम करना पड़ेगा परसेंट में, तो अगर हम बोले कि कमी का percentage मांगे, किसका मांगा है? कमी का। तो देखिएगा अभी तक हम लोग जितना क्वेश्चन बना रहे थे उसमें वृद्धि का परसेंट मांगा था, इसमें क्या मांग रहा है? कमी। तो कमी वाले में भी ना अंतर ऊपर ही रखते हैं, अंतर कितना है? एक, तो अंतर ऊपर रखते हैं, ठीक है। कमी वाले में भी अंतर ऊपर रखते हैं, बस याद रखिएगा वृद्धि बोलता था तो कम वाला नीचे रखते थे, और यहाँ क्या बोला? कमी, तो कमी बोलेगा तो वृद्धि ज़्यादा वाला नीचे, मतलब देखिए ध्यान दीजिए, अगर वृद्धि बोलेगा तो कम वाला नीचे, और अगर कमी बोलेगा तो ज़्यादा वाला, उल्टा करते ज़्यादा वाला नीचे। तो कमी बोला है ना तो दोनों में जो ज़्यादा है वो नीचे रखाएगा और गुना सौ। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे हो क्या रहा है, आप चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। क्या प्रयास करना है आपको, ध्यान बस दो ही फार्मूला पे देना है। अगर वृद्धि का percentage, देखिए हम यहाँ पे आप चाहें ना तो हम यहाँ फार्मूला मेंशन कर सकते हैं, आपको एक छोटा सा मैं एक फार्मूला मेंशन कर सकते हैं कि अगर कोई कहे ना कि वृद्धि का percentage, वृद्धि का percentage, तो कहिएगा ना कि अंतर ऊपर, अंतर ऊपर, ठीक है, और वृद्धि बोलेगा ना तो नीचे में कम वाला, वृद्धि बोलेगा तो नीचे में कम वाला और गुना में सौ। ये हो जाता है वृद्धि का percentage का ट्रिक्स। और अगर वृद्धि के जगह कहेगा कि कमी का percentage क्या होगा, कमी का percentage अगर बोलेगा ना तो अंतर ऊपर लिखते हैं, और अगर कमी बोलता है ना तो ज़्यादा वाला नीचे, किस कौन वाला नीचे, ज़्यादा वाला, ज़्यादा वाला नीचे और गुना में सौ। तो आप चाहें तो इस फार्मूले को लिख लें अगर आपको नहीं मालूम है तो। तो ये दो फार्मूला से हमारा काम हो जाएगा। तो यही चीज़ है, देखिए कमी बोला है ना, देखिए कमी तो अंतरवा दोनों में ऊपर है, देखिए वृद्धि में भी अंतर ऊपर होता है, कमी में भी अंतर होता है। वृद्धि बोलता है तो कम वाला नीचे और कमी बोलता है तो ज़्यादा वाला नीचे। तो देखिए यहाँ ज़्यादा वाला नीचे, तो अगर हम बोले यहाँ जो सौ बटा आया है सात, इसको अगर हम भाग लगाएं तो कितना आ जाएगा, सात से अगर हम भाग लगाएं तो सात एकम सात, ठीक है, और फिर कितना बचेगा, सौ बटा सात है ना, सात तीन बचेगा तीस, सात चौका अट्ठाईस, इसका मतलब चौदह दशमलव कुछ आएगा। और यहाँ देखिए टू एट है तो इसका मतलब चौदह दशमलव टू एट, यही एक ऑप्शन है चौदह दशमलव में, बाकी सब तो अलग अलग है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा fourteen point two eight percent. तो इसको लिख लीजिए। तो धीरे धीरे आपको समझ में आ रहा होगा, धीरे धीरे समझने का कोशिश कीजिए। पांच क्वेश्चन हो गया, अगला छठा पे जा रहे हैं हम लोग। देखिए यही क्वेश्चन देखिए, अट्ठारह परसेंट की वृद्धि हुई है, ध्यान दीजिएगा इसमें कितने परसेंट की वृद्धि हुई है, अट्ठारह परसेंट की वृद्धि हुई है। तो अच्छा अगर हम बोले कि अट्ठारह परसेंट का मतलब आप क्या कहना चाहते हैं, अट्ठारह परसेंट वृद्धि का मतलब क्या होगा, तो इसको तोड़ना आपको हर आदमी को आना चाहिए। और हम लोग तो percentage में ये सब चीज़ सिखाते भी हैं आपको, आज ये सब तो पार्ट चल रहा है ना, आपको थोड़ा बेसिक आना चाहिए तो जाके मजा आएगा। अच्छा अट्ठारह परसेंट बोले, और इतना बेसिक तो दुनिया जानता है, दसवीं नौवीं की चीज़ है। अब अट्ठारह परसेंट को कैसे लिखा जाएगा, तो कोई जानता है कि अट्ठारह परसेंट लिखना है, अट्ठारह बटा सौ लिख दीजिए। आप दो से काटेंगे नौ बार में, दो से काटेंगे पचास, इसका मतलब नौ बटा पचास, और नौ बटा पचास का मतलब होगा वृद्धि बोला है ना तो पचास पे नौ ज़्यादा। तो अगर कोई कहे पचास पे नौ ज़्यादा, इसका मतलब हम क्या कहना चाहते हैं, इसका मतलब कोई संख्या ना पचास था ना तो उस पर नौ ज़्यादा, अच्छा नौ ज़्यादा का मतलब पचास में नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा फिफ्टी नाइन, यही तो होगा, वृद्धि होगा। तो इसका मतलब कोई चीज़ पहले चीनी का दाम पचास था ना तो बढ़ के कितना हो गया फिफ्टी नाइन, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है व्यक्ति की खपत में कितने प्रतिशत कमी करनी होगी। अच्छा कमी करनी होगी, कमी का percentage मांगा है। अच्छा अगर कमी का percentage मांगेगा तो अंतर ऊपर, अंतर कितना है नौ, और कमी बोलता है तो दोनों में जो ज़्यादा है वो नीचे रखते हैं और गुना में सौ रखा जाता है, यही तो तरीका होगा। तो अगर हम इसको बनाएं तो कितना आ जाएगा नौ सौ, नौ सौ बटा फिफ्टी नाइन, यही आंसर आ जाएगा नौ सौ बटा फिफ्टी नाइन परसेंट। इस चीज़ को आप देखिए कि कितना हो जाएगा नौ सौ बटा फिफ्टी नाइन परसेंट, बनाइए तो ये हो गया होगा आपका। अच्छा इसमें पॉइंट में दिया है तो इसको काट लीजिएगा, देखिएगा कितना आ रहा है इसमें फिफ्टी नाइन से कितना आ जाएगा अगर काटा जाए तो। अगर आप लगाएंगे ना तो लगा लीजिएगा, कितना आएगा बताइएगा हमको। देखिए क्वेश्चन सीखने पे ध्यान दीजिए, वो तो काटने का काम तो आपका है, वो काट लीजिएगा, ठीक है। काटने का काम आपका होता है, वो कट जाएगा, आप कोशिश कीजिएगा ना धीरे धीरे तो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यही वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन काफ़ी शानदार है, ध्यान दीजिएगा। अच्छा बोला है क्या, देखिए कुछ चीज़ें अपने से आप कैलकुलेटिव कीजिएगा, कैलकुलेशन तो खुद से ही करना होगा ना आपको, तरीका हम आपको अच्छा अच्छा बता देंगे आपको। देखिए अगर आप देखेंगे इसमें तो लिखा क्या है, ये क्वेश्चन बहुत मज़ेदार है, चीज़ों को सीखने का समझने का प्रयास कीजिएगा। लिखा है क्या, ध्यान दीजिए, लिखा है जो बोल रहे हैं थोड़ा देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बदल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है चाय के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हुई है। अच्छा देखिए चाय के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि होने का मतलब है कि कोई अगर ना, यहाँ देखिए अगर हम बात करें कि चाय के मूल्य में बीस परसेंट वृद्धि का मतलब ना, अगर वो सौ का होगा ना, सौ का होगा, ठीक है, तो बीस परसेंट की वृद्धि हुई है, तो बीस परसेंट बढ़ जाने का मतलब है ना कि वो कितने का हो गया होगा, एक सौ बीस का। देखिए इसको ऐसे बनाना पड़ेगा तभी मज़ा आएगा, हर चीज़ का अलग अलग तरीका है। ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड में बनाइए अच्छा बनता है। तो अगर हम बात करें तो पहले ये चीज़ समझ में आ रहा है कि अगर कोई चीज़ सौ का होगा ना तो उसमें बीस परसेंट चीनी बीस परसेंट बढ़ा है, तो पहले सौ का होगा तब तो एक सौ बीस का हो जाएगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन लिखा है लेकिन मैं, लेकिन मैं अपने व्यय को केवल पंद्रह परसेंट बढ़ाना चाहता हूँ। देखिए चीनी का दाम ना, चीनी का दाम क्या हुआ है, सौ से एक सौ बीस हो गया है, बीस परसेंट बढ़ा है। लेकिन वो आदमी कह रहा है नहीं सौ से एक सौ बीस हो गया ना, लेकिन आदमी कह रहा है ना कि हम अपना ना एक सौ बीस भले हो गया बीस परसेंट बढ़ा है, लेकिन हम अपना जो व्यय है खर्च है वो पंद्रह परसेंट ही बढ़ाना चाहते हैं, नहीं होगा उसके पास ज़्यादा नहीं बढ़ा रहा है। इसका मतलब ये है कि सौ से चीनी एक सौ बीस हो गया, पर अब वो सौ के जगह ना कह रहा है ना एक सौ बीस तो हम खर्च नहीं कर पाएंगे, लेकिन पंद्रह परसेंट बढ़ जा रहा है, इसका मतलब वो एक सौ पंद्रह खर्च करने को तैयार है।
ध्यान दीजिएगा वो कितना खर्च करने को तैयार है, 115। तो ध्यान दीजिए कि चीनी का दाम 20% बढ़ा है, लेकिन आदमी अपना खर्चा 15 ही परसेंट बढ़ा रहा है। इसका मतलब 100 से चीनी 120 हो गया है, लेकिन खर्चा वो 100 से केवल 115 ही करना चाहता है। इसका मतलब उसको कम खाना होगा। तो कह रहा है क्वेश्चन में, अगर आप देखिएगा तो क्वेश्चन में साफ साफ बोलेगा तो मुझे अपने उपभोग को कितना प्रतिशत कम करना होगा। तो ध्यान दीजिएगा अब जो कंपेयर होगा, देखिए इतना इतना हो गया, चीनी इतना हो गया है, पर वो खर्चवा इतना ही करना चाहता है 115। तो यहाँ पे ना कमी का percentage मांग रहा है, तो इन दोनों में ही केवल कंपेयर होगा कि वो 120 चीनी 120 हो गया है, पर वो 115 ही खर्च करना चाहता है। तो यहाँ पे कितना प्रतिशत की कमी करनी होगी खाने में, तो कमी का percentage मांगेगा, कमी का percentage मांगेगा तो क्या फार्मूला बताएं, अंतर ऊपर, तो 115 और 120 इन दोनों में ही कंपेयर होगा, क्योंकि इतना हो गया है चीनी और इतना वो करना चाहता है खर्च, तो कितना परसेंट कम, तो अंतर कितना है 115 और 120 का अंतर तो 5 होगा। तो कमी का percentage बोलेगा तो अंतर ऊपर, आ कमी बोलेगा तो दोनों में जो ज़्यादा होगा नीचे, तो दोनों में ज़्यादा कौन है 120, तो 120 नीचे लिख लीजिएगा, आ गुना में 100। बस कुछ कुछ कट जा रहा है यहाँ कि नहीं, जीरो जीरो कट गया, दो से काटेंगे दो छक बारह, दो पंजे दस, पचास पच्चीस, तो ये तो आसानी से कट जा रहा है ना, खुद से काट लीजिएगा कि काट दें, ये तो आसान है ना, काट दे रहे हैं, छः चौके चौबीस पॉइंट, और अगर दस है तो छः से एकम छः, ठीक है, फिर फिर भी छः एकम छः चालीस हो जाएगा, छः छः छत्तीस, फोर पॉइंट सिक्स सिक्स। तो कह रहा है ना कि एक स्थान तो, तो चार दशमलव सोलह है, तो आंसर चार दशमलव बीस मार दीजिए, टू फोर पॉइंट टू ही हो जाएगा, क्योंकि इसके नज़दीक है। वो कह भी रहा है कि दशमलव के एक स्थान तक ही लेना है, तो फोर पॉइंट टू ले लीजिए, क्योंकि सोलह आया है और फोर पॉइंट टू का मतलब फोर पॉइंट टू जीरो होता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए, लिख लीजिए। नेक्स्ट पे चलते हैं, धीरे धीरे आपको चीज़ें बुझाने लगेंगी। जैसे कि एक क्वेश्चन और देखिए इस तरह का, देखिए अगर हम इस क्वेश्चन को ही देखें कि ये क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, थोड़ा ध्यान दीजिए। लिखा है यदि चीनी के मूल्य में, उसी तरह का क्वेश्चन है, अगर आप ध्यान देंगे तो आपको समझ में बहुत अच्छा आएगा। ठीक है, लिखा है चीनी के मूल्य में अट्ठारह परसेंट की वृद्धि हुई। अच्छा, चीनी के मूल्य में अट्ठारह परसेंट बढ़ने का मतलब कि चीनी अगर सौ का होगा ना तो वो अट्ठारह परसेंट बढ़ गया है। अट्ठारह परसेंट बढ़ने का मतलब अब वो एक सौ अट्ठारह का मिलता होगा। तो चीनी के दाम में अट्ठारह परसेंट की वृद्धि हुई है और कोई व्यक्ति अपने खर्च में केवल बारह परसेंट की वृद्धि करना चाहता है। तो ध्यान दीजिए, वही चीज़ है जैसे क्वेश्चन अभी जो नहीं किए थे वही टाइप का क्वेश्चन है। तो कह क्या रहा है कि चीनी का दाम भले एक सौ अठारह अठारह परसेंट बढ़ गया, तो सौ से तो एक सौ अठारह हो गया होगा, लेकिन आदमी ना खर्च में केवल बारह परसेंट की ही वृद्धि करना चाहता है। इसका मतलब वो सौ के जगह ना एक सौ अठारह तो नहीं खर्च कर पाएगा, लेकिन बारह परसेंट बढ़ रहा है। इसका मतलब वो कितना खर्च करना चाहता है, एक सौ बारह। तो 112 खर्च करना चाहता है। तो यही बोल रहा है कि कितने उपभोग में कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी, पढ़ लीजिए प्रतिशत की कमी। तो अब कंपेयर ना इन दोनों में होता है, जैसे पिछला क्वेश्चन था उसी टाइप का सेम है। तो कहेंगे क्या कि देखिए कुछ करना नहीं है, यहाँ पे कमी का percentage निकालना है। तो कमी का percentage निकालने का मतलब ये होता है कि करना क्या होगा, तो अंतर ऊपर, अंतर कितना है छः, अंतर ऊपर, और कमी बोलेगा तो ज़्यादा वाला नीचे, तो दोनों में ज़्यादा कौन है 118 और गुना में 100, यही तो आएगा। अच्छा कुछ चीज़ें तो यहाँ कट जा रही है ना, क्या कट जाएगा, दो से काट लें, दो पंजे दस और दो नवा अट्ठारह, और अगर काटे तो दो तीन छः, तो ये आएगा तीन सौ बटा फिफ्टी नाइन। तो लगभग ये कितना बार में जाएगा, छः अगर साठ ले तो छः पंजे तीस, इसका मतलब लगभग ये फाइव पॉइंट कुछ जाएगा। तो फाइव पॉइंट तो बहुत सारा, फाइव पॉइंट कितना लगभग जीरो, और तो इसका मतलब ये हो जाएगा कितना फाइव पॉइंट वन के लगभग होगा, आप काट लीजिएगा जीरो एट आएगा लगभग ये, तो वन मारा जा सकता है। ठीक है, इसको बना लीजिए, ये सब चीज़ें खुद से काटनी है आपको, ठीक है। ये वाला जो भाग लगा रहे हैं ये सब चीज़ें आपका काम है, कीजिए खुद से। तो इसको काट लेंगे ना, देखिए इसको काटना कोई ऐसा नहीं है, आप इस 59 को 60 लेके बना लीजिए ना, एक ज़्यादा ले लीजिए, छः पंजे तीस तो कट ही रहा है ना, उतना कर लीजिएगा खुद से। नेक्स्ट कर रहे हैं हम लोग, नौवां नंबर देखते हैं। अच्छा ये क्वेश्चन में क्या है देखिए, ये क्वेश्चन थोड़ा सा बदल गया, इसमें खपत में कमी बोलता है। देखिए ये क्वेश्चन बहुत कम लोग बना पाते हैं, अगर आप अच्छा पढ़ते हैं तो ही आपसे बन पाएगा, और अच्छा नहीं बना रहे हैं, अच्छा नहीं पढ़ रहे हैं तो नहीं बन पाएगा। कह रहा है तेल का मूल्य बीस परसेंट तक बढ़ जाता है। अच्छा तेल का मूल्य बीस परसेंट तक बढ़ने का मतलब है, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब अगर तेल, अगर तेल यहाँ देखिएगा, अगर तेल मान लेते हैं शुरू में सौ का होगा, ठीक है, तेल सौ का होगा तो कितना परसेंट बढ़ गया, बीस परसेंट। तो बीस परसेंट बढ़ने का मतलब है एक सौ बीस हो जाना, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अब क्या कह रहा है, इसकी खपत में आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट की कमी। अच्छा ध्यान दीजिए, हर बार ऐसा नहीं बोलता, खपत का देखिए ये इसका मतलब ये खर्च है, यहाँ से यहाँ हो गया, तो खर्च में बोलता है ना कमी, तो ये सौ में करते, कमी बोलता चाहे ज़्यादा बोलता तो ये सौ में, खर्च में बोलता है, लेकिन खर्च में बोला है नहीं ना, कह रहा है इसकी खपत में, खपत में कमी का मतलब ये है कि ये इसका खपत होगा, पहले इतना था अब इतना है। तो देखिए पिछला क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, देखिए पिछला दिखाते हैं आपको, जैसे ये क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या बोला था, अट्ठारह परसेंट बढ़ गया तो व्यक्ति खर्च में बारह परसेंट की वृद्धि, खर्च में वृद्धि बोलेगा ना, खर्च में बारह परसेंट, तो खर्च ये कहलाता है और खपत ये कहलाता है। तो खर्च ये है, खपत ये है, खर्च ये है, खपत ये है, तो खर्च में बोलेगा तो इसमें और खपत में बोलेगा तो इसमें। तो क्वेश्चन जो अगला बोल रहा है आप ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन में बोल रहा है इसकी खपत में, ध्यान दे रहे हैं क्वेश्चन की खपत में, यहाँ क्या बोला है, खपत में आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट की कमी। इसका मतलब ये है कि ये जो खपत है ना इसमें कमी हो रहा है, इसमें कमी हो रहा है, कितने की कमी हो रही है, तो कहेंगे आठ पूर्णांक, ध्यान दीजिएगा कमी जो हो रही है आठ पूर्णांक, यहाँ लिख दे रहे हैं आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट। अच्छा, इसको लिखना चाहें तो इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना होगा, अड़तीस चौबीस और एक पच्चीस, और पच्चीस से अगर हम सौ को काटे तो पच्चीस चौके सौ, एक बटा बारह, एक बटा बारह कमी हो रहा है, यहाँ कमी बोल रहा है। तो अगर इतना कमी करना है, एक बटा बारह की कमी करना है किसी 120 में, तो 120 में कैसे कमी होता है, देखिए यहाँ लिख भी दे रहे हैं। अगर हम 120 में कमी करना चाहें, कितने की कमी करना चाह रहे हैं, एक बटा बारह, तो गुना करना पड़ेगा ग्यारह बटा बारह से। ये सब चीज़ें आप सीखे हैं कि नहीं, एक बटा बारह और एक की कमी करनी है तो किसी चीज़ में एक बटा बारह की कमी करनी है ना, तो बारह में से एक घटाइए, कितना आएगा ग्यारह, और नीचे जो है वो रहेगा, तो ग्यारह बटा बारह से गुना कर दीजिएगा ना, तो सीधा कम होकर कितना हो जाएगा एक सौ दस। इसका मतलब ये है कि एक सौ बीस से उसका कमी होकर कितना हो जाएगा एक सौ दस। आया समझ में? कुछ नहीं है। अगर जितना कमी करना हो किसी चीज़ में, अगर कोई कहे ना एक बटा बारह की कमी करना है तो उसमें कितना से गुना होगा, तो बारह में एक कम कर दीजिए जो ऊपर वाला है, तो ग्यारह आएगा ना, तो ग्यारह आ बटा बारह, बारह मतलब ये नीचे वाला वो रहेगा जो है, तो ग्यारह बटा बारह से गुना कीजिएगा ना तो कम हो जाएगा उतना। तो एक सौ बीस में कितना हो गया ये एक सौ दस। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया होगा। अब आप देखिए कि क्या हो रहा है, फिर से सुनिए। कह रहा है कि चीनी पहले सौ का था तो अब एक सौ बीस हो गया, उसके खपत में आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट कमी, तो देखिए कमी करके इतना ला दिया आठ पूर्णांक एक बटा तीन, तो इसका मतलब ये है कि इसका खपत अब कितना इतना हो गया है अब, ठीक है, खपत इतना हो गया। तो कह रहा है तो इस पर व्यय में कितने प्रतिशत की वृद्धि अथवा कमी होगा। इसका मतलब ये देखिए, इसका व्यय जो खर्च था वो सौ था, खर्च था सौ था, और खपत कम करके वो कितना ला दिया है एक सौ दस। तो इन दोनों में अगर हम देखें कितना परसेंट बढ़ा है, तो यहाँ वृद्धि का परसेंटेज मांग रहा है, किसका मांग रहा है, खर्च में कितना प्रतिशत वृद्धि हुआ है, तो वृद्धि का परसेंटेज, तो देखिए सौ पे अगर सौ का चीज़ अगर एक सौ था और एक सौ दस हो गया है तो दस परसेंट बढ़ा है, ये डायरेक्ट आप बोल सकते हैं कि वृद्धि कितना हुआ है दस परसेंट। इसमें कुछ निकालना नहीं पड़ेगा क्योंकि सौ पे अगर एक सौ दस हो जाना है तो दस परसेंट बढ़ना। अगर कोई कहेगा कि दस परसेंट डायरेक्ट लिख दिए, आप देखिए आप लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, वृद्धि का परसेंट का फॉर्मूला अंतर ऊपर, और वृद्धि बोलेगा तो दोनों में जो कम है वो नीचे, तो दोनों में जो कम है कौन कम है एक सौ दस की सौ, तो सौ नीचे आ गुना में सौ, तो देखिए ऐसे भी दस आएगा। तो ये करने की क्या ज़रूरत है, सौ का चीज़ अगर एक सौ दस हुआ है तो सौ पे उतना ही हो जाता है, तो कह सकते हैं कि कितना हो जाएगा दस परसेंट। तो ऐसे भी दस परसेंट आ रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दस परसेंट बढ़ गया, तो इंक्रीज बाई टेन परसेंट। कहाँ गया इंक्रीज बाई टेन, पहला increase by ten percent, increase by ten percent. अब देखिए अगला क्वेश्चन पे देखिए, देखिए इसमें भी उसी तरह का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए अब कह रहा है क्या, देखिए सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा, चीज़ों पे ध्यान देंगे तो आपको समझ में आएगा।
बोला है चीनी के दाम में कितना बढ़ा, पच्चीस परसेंट। अच्छा, चीनी का दाम पच्चीस परसेंट बढ़ने का मतलब है कि वो सौ से कितना हो गया होगा, पच्चीस। तो देखिए सौ से एक सौ पच्चीस हो गया होगा, पच्चीस परसेंट बढ़ गया, सौ से एक सौ पच्चीस, पच्चीस परसेंट बढ़ गया कि नहीं। अब कह रहा है चीनी पे व्यय का वही स्तर बनाए रखने के लिए एक व्यक्ति अपने उपभोग में, फिर से उपभोग में चार परसेंट की कमी। अच्छा, उपभोग में चार परसेंट की कमी करने का मतलब क्या है? अगर कोई कहे कि चार परसेंट की कमी करनी है तो चार परसेंट का मतलब चार बटा क्या होता है, सौ। इसका मतलब क्या होगा, चार से ये कितना पच्चीस, तो इसका मतलब एक बटा पच्चीस हुआ कि नहीं। तो चार परसेंट को एक बटा पच्चीस बोलते हैं, ये डायरेक्ट रट लीजिए ना, हम तो आपको दिखाने के लिए करना पड़ता है। तो एक बटा पच्चीस और एक बटा पच्चीस मतलब पच्चीस पे एक कम, तो कोई कहेगा कि चार परसेंट कम करना है तो एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस था उपभोग, एक सौ पच्चीस था उपभोग, और उसमें कितना कम करना है तो कहेंगे चार परसेंट। तो एक सौ पच्चीस में अगर चार परसेंट कोई कम करेगा ना तो कितना, सॉरी कम करेगा चार परसेंट, तो देखिए पच्चीस पे एक कम कीजिए तो हम कहेंगे चौबीस बटा पच्चीस से गुना, और आप देख रहे हैं पच्चीस से ये पाँच बार में और चौबीस पंजे बीस से, इसका मतलब ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस। ध्यान दे पा रहे कुछ नहीं है क्वेश्चन में, अगर आप नहीं ध्यान देंगे तो ये सब क्वेश्चन गलत हो जाता है आपका ना एग्जाम में। तो आप ध्यान देंगे तो बहुत अच्छा सिखा रहे हैं कि सौ से वो एक सौ पच्चीस हो गया, और उपभोग में बोला है, उपभोग बोले तो कभी भी इसमें कम करना है, उपभोग में चार परसेंट की कमी कर दी तो चार परसेंट का कमी करना कोई बड़ी बात नहीं है। एक चार परसेंट का मतलब एक बटा पच्चीस होता है, पच्चीस में एक कम करना है तो चौबीस बटा पच्चीस, तो पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस और चौबीस पंजे बीस से, इसका मतलब अगर है ना एक सौ पच्चीस में कोई चार परसेंट कम करेगा तो एक सौ बीस आ जाएगा। अब देख लीजिए यहाँ पे बोलेगा क्या कि चीनी कितना इंक्रीज हुआ है, तो देखिए पहले सौ इसका जो खर्च था सौ था, अब वो अब एक सौ बीस हो गया है, करना चाह रहा है तो कितना यहाँ बढ़ गया, तो कहेंगे वृद्धि का percentage इसमें डायरेक्ट लिख सकते हैं बीस परसेंट, सौ पे एक सौ बीस हो गया तो डायरेक्ट कितना परसेंट बढ़ गया बीस परसेंट। आप निकालेंगे भी अंतर करके तो वही आएगा, अभी अभी तो बताएं, इसका मतलब इसका आंसर क्या आ जाएगा बीस परसेंट, इसका आंसर क्या हो जाएगा बीस परसेंट। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, दस क्वेश्चन हो गया है, पांच क्वेश्चन और बाकी है, उस पांचों को भी देख लेते हैं। देखिए देखिए इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, कह रहा है दो संख्या की, दो संख्या तीसरी संख्या से क्रमशः पच्चीस परसेंट और पैंसठ परसेंट अधिक है। अच्छा ध्यान दीजिए, अगर कोई कहे कि दो संख्याएं हैं तो इसका आप तीसरी संख्या से, हम तो एक संख्या को ए ले ले रहे हैं, एक को बी ले रहे हैं और एक को सी, ठीक है। अब क्या कर रहा है क्वेश्चन कि जो दो संख्याएं हैं ना वो तीसरी से पच्चीस परसेंट और पैंसठ परसेंट अधिक है क्रमशः, मतलब पहला वाला पच्चीस परसेंट अधिक होगा, मतलब जो तीसरा से पहला वाला है वो कितना अधिक है, तो कहेंगे ये पच्चीस परसेंट अधिक है। ध्यान दे रहे हैं, ये पहला वाला जो है वो पच्चीस परसेंट अधिक है तीसरे से, और जो दूसरा वाला होगा वो कितना हो जाएगा, पैंसठ। तो हम कहेंगे ये जो है ये कितना अधिक है, तो कहेंगे ये पैंसठ परसेंट अधिक है। ये कितना अधिक है, पैंसठ परसेंट अधिक है। क्लियर हो रहा है, पैंसठ परसेंट अधिक है। इसका मतलब अगर हम देखिए इसमें बनाने का क्या तरीका होगा, तो कह रहा था कि जो दो संख्याएं हैं वो तीसरी से 25 परसेंट और पैंसठ परसेंट अधिक है। इसका मतलब पहला वाला 25 अधिक है तीसरा से और दूसरा वाला पैंसठ, तो जिससे कंपेयर उसको 100 मानेंगे। देखिएगा यहाँ सी से कंपेयर हो रहा है दोनों का, तो सी को 100 मानिए। अगर सी को 100 मानेंगे तो 100 में 25 परसेंट बढ़ाएंगे तो ये तो 125 हो जाएगा, और 100 में अगर हम पैंसठ बढ़ाएंगे तो ये एक सौ पैंसठ हो जाएगा। तो इसका मतलब पहली संख्या 125 आ गई और दूसरी संख्या 165 आ गई। तो कहा है ना कि दोनों संख्याओं का अनुपात, तो कोई आपसे अगर बोले कि 125 पहला और दूसरा है 165, इनका अनुपात बताइए, तो अनुपात बताने के लिए देख लीजिए किससे ये दोनों कट रहा है, पाँच से कट रहा है, पाँच दूनी दस, पचास पच्चीस, पाँच से काटेंगे तो पंक्तियाँ ही पंद्रह, पंक्तियाँ ही पंद्रह, पच्चीस अनुपात तैंतीस, आंसर हो जाएगा पच्चीस अनुपात तैंतीस। देख लीजिए इसको, हो रहा है, समझ में आ रहा है, जिससे कंपेयर करेंगे उसको सौ ले लेंगे। देखिए और इस तरह का क्वेश्चन होगा, थोड़ा थोड़ा बदल के रहेगा सब। देखिए इस क्वेश्चन को क्या क्वेश्चन कर रहा है, देखिए उसी तरह का है कि दो संख्या किसी तीसरी से 50 परसेंट और 75 परसेंट कम है। अच्छा देखिए दो संख्या ले लीजिए ए और बी, ठीक है, और ये एक तीसरी ले लीजिए सी। अब कह रहा है ये दो दो संख्या है ना, तीसरी से 50 परसेंट और 75 परसेंट कम है। इसका मतलब पहला वाला जो है ना, पहला वाला कितना कम है तो कहेंगे 50 परसेंट कम है, पहला वाला कितना कम है तो 50 परसेंट कम है, और जो तीसरा दूसरा वाला है वो कितना कम है तो कहेंगे ये कम है 75 परसेंट कम है बोला है, तो माइनस का साइन दिए हैं, ठीक है। तो इसको 100 पे बनाएंगे। जैसे जिस देखिए कहने का मतलब है सब क्वेश्चन का तरीका होता है, इस क्वेश्चन को 100 पे बनाना आसान होता है। तो पहला वाला 50 परसेंट कम है और दूसरा वाला 75 परसेंट कम है तीसरा से, तो तीसरा से ही ना दोनों का कंपेयर हुआ है, तो तीसरा को आप 100 मान लेंगे, इससे कंपेयर हो रहा है उसको 100 मान लीजिए। तो ये 100 होगा तो 50 कम तो ये तो 50 ही रहेगा, आप 75 कम तो ये तो 25 हो जाएगा। तो आ गया पहला संख्या ये, दूसरा संख्या 25 और तीसरा संख्या 100, तीनों संख्याएं मिल गई। अब क्या कर रहा है देखिए, तो कह रहा है दूसरी संख्या को कितना परसेंट बढ़ाया जाए कि वो पहली संख्या के बराबर हो जाए। अच्छा दूसरा और पहला में बात कर रहे हैं, पहला और दूसरा में बात कर रहा है, कह रहा है दूसरा वाला को ना, दूसरे क्या, क्या बोल रहा है, कितना परसेंट बढ़ाया जाए, दूसरी संख्या को कितना परसेंट बढ़ाया जाए, और वहाँ लिखा है ना कि बढ़ाया जाए ताकि वो पहली संख्या के बराबर हो जाए। तो यहाँ देखिएगा, यहाँ पे तो प-, यहाँ पे प-, दूसरा वाला की जगह पहला वाला को कितना बढ़ाया जाए होगा, by how much percentage the second number to be enhance to make the equal to the first.
ठीक है, हाँ सही लिखा है, दूसरा वाला को कितना बढ़ाया जाए कि पहला हो जाए, सही है। तो देखिए अगर आप ध्यान देंगे, ठीक है क्वेश्चन, हमको लगा क्वेश्चन में कोई फॉल्ट है क्या, नहीं सही है। तो देखिए कह रहे हैं ना कि दूसरा वाला को ना कितना बढ़ाएं कि पहला इतना हो जाए। तो देखिए वृद्धि का percentage मांगा है, कितना बढ़ाएं, इसका मतलब वृद्धि का percentage मांगा है, ठीक है। तो वृद्धि का percentage मांगेगा तो अंतर ऊपर, तो अंतर तो दोनों का पच्चीस है, दोनों का अंतरवा कितना है पचास और पच्चीस का, तो अंतर ऊपर, इन दोनों का अंतर ऊपर, पहला और दूसरा का बात किया है, वृद्धि का percentage मांग रहा है, तो अंतर ऊपर। आप वृद्धि बोलेगा ना तो दोनों में जो कम होगा वो नीचे, तो पचास और पच्चीस में कौन कम है, पच्चीस, तो पच्चीस नीचे आ गुना में सौ, तो हम कहेंगे सौ पच्चीस पच्चीस कट के आ गया आंसर सौ परसेंट। इसका मतलब कितना परसेंट बढ़ाना होगा, सौ परसेंट। तो लिख लीजिए। नेक्स्ट देखा जाए, देखिए इस क्वेश्चन को, अब दो तीन क्वेश्चन है तुरंत तुरंत कर लेते हैं हम लोग। देखिए लिखा है कि दो संख्या एक तीसरी संख्या से लिखे, यहाँ देखिए फिर से वही चाहिए है, दो संख्याएं ए बी और तीसरी से क्या बोल रहा है, तीसरी से दस परसेंट और बीस परसेंट कम है। तो देखिए इससे पहला वाला दस परसेंट कम है, ठीक है, और दूसरा वाला कितना कम है, बीस परसेंट कम है। इसका मतलब हम क्या सिखाएं आपको, यही सिखाएं ना कि जिससे कंपेयर होगा उसको सौ, तो इसको सौ मानेंगे, तो इसको सौ मानेंगे तो पहला वाला दस परसेंट कम है तो ये नब्बे हो जाएगा, और ये बीस परसेंट कम है तो अस्सी हो जाएगा। एकदम आसान, एकदम आसान सिखा रहा है आपको। तो क्या कह रहा है देखिए, अब क्वेश्चन में कह रहा है तो पहली संख्या के बराबर कह रहा है दूसरी को पहली संख्या के बराबर करने के लिए दूसरी संख्या को कितना प्रतिशत बढ़ाना होगा। इसका मतलब पहला और दूसरा में बात हो रहा है, कितना परसेंट बढ़ाना होगा, इसका मतलब वृद्धि का percentage मांग रहा है। वृद्धि का percentage मांगेगा तो अंतर ऊपर, दोनों का अंतर कितना है दस, अंतर ऊपर। आप वृद्धि बोलता है तो दोनों में जो कम वाला है वो नीचे रखाएगा, तो दोनों में कौन कम है, तो कहेंगे अस्सी, तो अस्सी नीचे रखाएगा और गुना में सौ। तो बहुत आसान है, वृद्धि का percentage बोल रहा है पहला और दूसरा में तो अंतर ऊपर, वृद्धि बोलेगा तो कम वाला नीचे और गुना में सौ। तो आप काटेंगे तो चार से ये दो बार में, चार से ये पच्चीस बार में, तो पच्चीस बटा दो का मतलब साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, तो इसका आंसर हो जाएगा साढ़े बारह। तो इसको भी बना लीजिए, दो क्वेश्चन और है उसको हम लोग दो मिनट में कर लेंगे। समझ में आते जा रहे हैं ना, मज़ा आ रहा है ना, एकदम मज़ा आ रहा होगा। देखिए यही क्वेश्चन को देखिए, अगर इस क्वेश्चन को देखा जाए, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आप देखिए, क्वेश्चन कह रहा है कि दो संख्या उसी तरह का है, थोड़ा थोड़ा बदल के, दो संख्या ए बी और सी, ठीक है, तीन संख्या, दो संख्या एक तीसरी से तीस परसेंट और सैंतीस परसेंट कम है। इसका मतलब ये है कि जो पहला वाला है वो कितना कम है, तो कहेंगे पहला वाला बोल रहा है तीस परसेंट कम है, कम है तीस परसेंट, और दूसरा वाला कितना कह रहा है कम है, तो सैंतीस परसेंट कम है, इसमें भी दिक्कत नहीं है।
तो इसका मतलब ये है कि हम अगर इसको सौ मानते हैं तो पहला तीस कम होगा तो ये तो सत्तर हो जाएगा, और अगर दूसरा जो है सैंतीस कम होगा तो कितना हो जाएगा, तिरसठ हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं आ रहा होगा आपको, एकदम अच्छा लग रहा होगा, धीरे धीरे आपको अच्छा लगने लगेगा। पढ़ने पे ध्यान दीजिएगा, हम भी एकदम लगातार आपको पढ़ा रहे हैं कि अच्छा से अच्छा कंटेंट दे पाएँ। अब बोल रहा है दूसरी संख्या पहली संख्या से कितना परसेंट कम है। अच्छा, इसमें और इसमें बात कर रहा है दूसरी कितना परसेंट कम है, तो कितना परसेंट कम है तो कमी का परसेंटेज चाहिए, तो अंतर ऊपर रखेंगे, अंतर ऊपर रखेंगे तो दोनों का अंतर तो सात है, अंतर ऊपर, और कमी बोलता है ना तो दोनों में जो ज़्यादा है वो नीचे, तो ज़्यादा तो सत्तर है गुना में सौ। तो ये सब चीज़ें आपको याद हो गई होंगी। अंतर ऊपर, अगर कमी बोल रहा है तो ज़्यादा वाला नीचे, तो दोनों में तो सत्तर ज़्यादा है ना, तिरसठ से सत्तर ज़्यादा है तो सत्तर नीचे, और गुना में सौ, जीरो जीरो सात सात कट जाएगा, आंसर आ जाएगा। देखिएगा यहाँ सही से काटा काट दे रहे हैं आपको, ये सात बटा सत्तर और गुना सौ आया था ना, तो ये जीरो से जीरो कट रहा था, सात से सात, तो आंसर आएगा दस परसेंट, तो आंसर आ जाएगा दस percent, C number option, answer आ जाएगा दस परसेंट। एक क्वेश्चन और है उसको भी निपटा देते हैं हम लोग। <clears throat> तो आपको लगातार पंद्रह क्वेश्चन करा रहे हैं, आपको देख रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा होगा। तो हमारे जो क्लासेस हैं, हमारा जो वीडियो है उसको ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और भी अच्छे अच्छे कंटेंट देखने के लिए, और दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। जैसे कि यही क्वेश्चन देखिए, यहाँ बोल रहा है दो संख्या पहले ले लेते हैं, दो संख्या है मतलब दो संख्या तीसरी से बोलेगा तो ए बी और सी, ठीक है। क्या बोला है कि दो संख्याएं तीसरी से तीस परसेंट और चालीस परसेंट अधिक है, तो ये तीस परसेंट अधिक होगा, अधिक बोला है तीस परसेंट, ठीक है, और इसको बोला है कितना अधिक है, चालीस परसेंट, ये चालीस परसेंट अधिक है, ठीक है, तो ये चालीस परसेंट अधिक है, ठीक। अब देखिए अगर हम इसको सौ मानते हैं तो क्या होगा, तो ये तो एक सौ तीस हो जाएगा और ये चालीस परसेंट बढ़ रहा है तो ये एक सौ चालीस हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब क्वेश्चन का लैंग्वेज आप देखिए कि क्वेश्चन क्या बोला है, तो कह रहा है तो दूसरी से पहली का प्रतिशत, अच्छा तो पहली का परसेंटेज, तो दोनों में पहली कौन है एक सौ तीस, और किसके रिस्पेक्ट में पूछ रहा है दूसरी के, तो उसको नीचे और गुना में सौ। तो देख रहे हैं यहाँ क्वेश्चन क्या बोला था, कह रहा था ना कि पहली का परसेंटेज बताइए दूसरी के तुलना में, तो जिसका परसेंटेज पूछे उसको ऊपर, तो दोनों में, ये दोनों में कौन किसका परसेंटेज बोला, पहली का बोल रहा है, देखिए कह रहा है पहली संख्या का प्रतिशत बताइए, तो पहला कौन है एक सौ तीस, तो जिसका पूछे उसको ऊपर, तो एक सौ तीस ऊपर, और किसके तुलना में मांगा दूसरे के, तो दूसरा नीचे, अगुना सौ, यही तरीका होता है बनाने का। जीरो जीरो गया दो सत्ते, और दो से ये कितना बार में पचास बार में, तो तेरह पंजे पैंसठ, तो छः सौ पचास बटा सात, और सात से अगर काटाएंगे तो कितना नौ सत्ते तिरसठ, और बचेगा कितना तिरसठ जाएगा दो बीस, सात दूनी चौदह, तो छः बटा में सात परसेंट, तो आंसर हो जाएगा ये बानवे पूर्णांक छः बटा सात परसेंट।
तो ये वाला भी क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। इसमें क्या लगाया गया समझ में आया? अगर पहली का परसेंटेज मांगे ना तो पहला ऊपर, और किस जिसके तुलना में मांगे तो देखिए पहली का परसेंटेज मांग रहा था दूसरी संख्या से, तो दूसरा संख्या नीचे गुना में सौ। तो आज का क्लास जो है परसेंटेज का आपको कैसा लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट क्लास आपको अगले दिन मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही।